कहीं पर भी किसी भी स्टॉक में अगर इस तरह का सेटअप दिखे ना, Short Selling करदो आप, कुछ बिना सोचे, बिना सोचे इन द सेंस कि आपको ये मालूम है कि इसमें Short Selling ही करनी है। आंख बंद करके बस ऐसी जगह ढूंढिए जहां पर जा करके वहां से बायर्स प्राइस को शॉर्ट कर देते हो, स्टॉक को, शेयर को शॉर्ट कर देते हो। एक आपका रेजिस्टेंस एरिया है, कोई ना कोई आपको स्टॉक ऐसा दिख ही जाएगा कि इस जगह पर जाकर के वो गिर जाता है, फिर जाएगा फिर गिर जाएगा, फिर जाएगा फिर गिर जाएगा, फिर यहाँ पर जाएगा फिर गिर जाएगा। इस तरह के स्टॉक होते ही हैं। और इसका जस्ट आप अपोजिट कर दो, एक सपोर्ट, तो सपोर्ट के पास जाकर के प्राइस ऊपर, फिर जाएगा फिर ऊपर, फिर जाएगा फिर ऊपर। अब देखिए क्या है ना, यहाँ पर जैसे ही प्राइस पहुंचे शॉर्ट नहीं कर देना है। कितने सारे वीडियोस ऑलरेडी हमने बना करके अपलोड किए हुए हैं, उसमें हमने एक एक चीज़ बताई आपको। जब एक बार हमें ये मालूम है कि ये हमारा एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, यहाँ से हमें करना है शॉर्ट, तो इस जगह पर अपने कंफर्मेशंस ले लो एंट्री के। एंट्री के कंफर्मेशंस का मतलब कोई भी बेयरिश फॉर्मेशन बन गई, उस बेयरिश फॉर्मेशन के नीचे जैसे ही मार्केट निकली आपने शॉर्ट मार दिया। सबसे सिंपल फॉर्मेशन हम अगर आपको बताते हैं तो वो मदर कैंडल बन जाती है। एक्चुअली इसका इतना यूज़ नहीं करते हैं, मदर कैंडल से बहुत मतलब बहुत रेयर ट्रेड हम मारते हैं। बाकी अपने जो एंट्री के पैटर्न्स हैं उनके अकॉर्डिंग ही काम करते हैं। लेकिन मदर कैंडल सिंपल है, जैसे प्राइस इस जगह पर पहुंच रहा है आप ट्रेड मार रहे हो, मतलब ये सही नहीं है। इसके थोड़ा सा चेंज करके जब प्राइस इस जगह पर आए ना, वो ब्रेकआउट कर रहा है, करने दो। हमें मालूम है कि मैं Short Selling करनी, तो जैसे ही प्राइस इस जगह पर पहुंच रहा है एक मदर कैंडल उठा लो, आप इंगल्फिंग कैंडल देख लो, आप शूटिंग स्टार देख लो, इसके अलावा आप मॉर्निंग स्टार है, इवनिंग स्टार है, इन पैटर्न्स को देखो, ट्रेड करो, आप देखना आपकी एक्यूरेसी, आपकी एक्यूरेसी बढ़ जाएगी। Intraday Trading करने में आपकी जो कॉन्फिडेंस है ना, वो लेवल ही दूसरा होगा। फिर उसको देख लेना, पूरा टॉपिक क्लियर हो जाएगा आज का। स्टार्ट करते हैं आज का video. Hello traders and welcome to the studio members. NCC को आज के दिन हमने ट्रेड किया था एंड मॉर्निंग में किसी वजह किसी कारण से हम इस स्टॉक को मॉर्निंग से रिकॉर्ड नहीं कर पाए हैं। एंड मॉर्निंग में अपनी इस वाली कैंडल के फॉर्म हो जाने के बाद में एक Short Selling की पोजीशन इसके अंदर फॉर्म की थी, बनाई थी। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो 5000 क्वान्टिटीज़ के साथ हमने शॉर्ट किया था। पोजीशन बुक है, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। एंड इसके अंदर अपनी जो एंट्री थी नाइन, नाइन फाइव डबल टू पर अपनी एंट्री थी, nine five double two two zero करते इस जगह पर अपनी एंट्री थी। एंड स्टॉप लॉस जो हमने लगाया था कल के, देखिए ये कुछ सेशंस लगे हुए हैं, कुछ हाइस थे, यहाँ पर मार्केट गई फिर से नीचे गिर गई थी, अगेन सेम लेवल पर मार्केट गई फिर से नीचे की तरफ गिर गई थी। सो ये जो दोनों हाई थे हमने इसके जस्ट ऊपर अपने स्टॉप लॉस लगाया था। कंडीशन ये थी, उम्मीद ये थी कि प्राइस एक बार अगर नीचे की तरफ आया, मतलब कि इस रेंज को ब्रेक करके जब ये ऊपर की तरफ गया और वापस जब नीचे आ गया, तो मे बी चांस है अपने इन दोनों हाइस को ऊपर की तरफ ब्रेक नहीं करना चाहिए इसको। अभी डे टाइम फ्रेम पर जब हम लोग देखेंगे तो थोड़ा सा ईजी लग जाएगा, समझ में आ जाएगा कि क्यों ऐसा किया और यहाँ पर क्यों किया। हाँ, स्टॉप लॉस बेशक बड़ा स्टॉप लॉस था, एनसीसी काफ़ी अच्छा मूव दिखाता है, जिस वजह से हमने इसको ट्रेड किया था। तो इस वजह से इसके अंदर अपना जो प्रॉफिट चला है 9300 के अराउंड का प्रॉफिट चला है। ऑर्डर बुक में आप देख सकते हो स्टॉप लॉस जो 96 के पास में लगा हुआ है एंड 95.15 पर अपना एंट्री थी। सो 5000 क्वान्टिटीज़ के साथ ये ट्रेड अपना चल रहा है। इसको भी एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं एंड ठीक है, 5000 quantities, okay, position book nine thousand, nine thousand six hundred का प्रॉफिट चल रहा है। वेट करते हैं थोड़ा सा और नीचे की तरफ जाकर जैसे ही जाएगा प्राइस यहाँ से हम निकल जाएंगे, आउट हो जाएंगे। सो डे टाइम फ्रेम पर एक बार हम लोग नज़र घुमा लेते हैं।
ये देखिए, ये कुछ इसके स्विंग्स बने हुए हैं। जब आप ग्रीन वाली कैंडल देखोगे अपनी, तो इसके ऊपर देखिए मार्केट नहीं निकल पा रही। इसने जितना भी हाई लगाया है, जो भी हाई लगाया है, यहाँ पर जा कर के इसने एक मूवमेंट दिखा दिया था। याद होगा वैलिडेशन और डाइवर्जन, ये दो सिस्टम हमने आपको बताए थे वीएसए के पैटर्न्स में। देखिए प्राइस अप साइड की तरफ गया, वॉल्यूम्स भी अप साइड की तरफ गई हैं, मतलब कि स्ट्रॉन्ग है। वापस देखिए फिर प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया। यहाँ पर भी आपको वैलिडेशन दिख जा रहा होगा और ये भी वैलिडेशन है। प्राइस देखिए अगेन अप साइड की तरफ गया, तो जितनी बार ये गया है ना ऊपर से नीचे की तरफ इसको गिराया ही गया है। और कल से एक दिन पहले मार्केट यहाँ पर है नीचे की तरफ गिरी है, और आज भी देखिए मार्केट हमको कहाँ मिल गई, एग्जैक्ट वहीं से जिसके ऊपर ये नहीं निकल पा रही है। इस वजह से हमने इसको उठाया और यहाँ से कर दिया था शॉर्ट। सो एक अच्छा मूव हमें एनसीसी ने लास्ट टाइम में दिखाया। एंड फाइव मिनट्स का, अच्छा ये वाला जो डे हम आपको बोल रहे थे ये दिन, सो यहाँ पर हमने इसको शॉर्ट किया था, सॉरी उस जगह पर अपने स्टॉप लॉस लगे हुए थे। कल का हमारा हाई था ये वाला एरिया जो है, यहाँ पर हम लोगों ने अपने स्टॉप लॉस लगाए थे। एंड स्टॉक के अंदर जो अपनी सेलिंग की थी, क्योंकि देखिए मार्केट ऊपर से नीचे की तरफ गिर गई थी, काफ़ी अच्छा मूव आया था। यहाँ नाइन फिफ्टीन का लो, यहाँ से प्राइस का नीचे का मूवमेंट, हाई अगेन लो, है ना। सो इस जगह पर अपनी सेलिंग थी। बाद में देखिए प्राइस ऊपर की तरफ गया तो हमें नहीं उम्मीद थी कि प्राइस ऊपर ऊपर तक चला जाएगा, बट वहाँ तक गया है। लेकिन प्रीवियस डे के जो स्विंग्स थे, प्रीवियस प्रीवियस डे के, उसको ब्रेक नहीं किया है। और स्टॉप लॉस जो अपने थे वो 96 के पास में थे, इस वजह से स्टॉप लॉस थोड़े से सेफ बने रहे। और मार्केट देखिए पूरे दिन साइड में हो जाने के बाद में लास्ट टाइम में इसने मूवमेंट दिखा दी और अभी जो प्राइस चल रहा है 92.70 का चल रहा है और प्रॉफिट भी बेशक अपने इंक्रीज ही हुए होंगे। हाँ ठीक है, अच्छा प्रॉफिट चल रहा है, ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड हम प्रॉफिट में आ चुके हैं। सिंपल से सिस्टम, इसके अंदर कुछ भी नहीं कर, सिर्फ आप ये मान करके चलो कि एक रेजिस्टेंस एरिया है। प्राइस हम देख रहे हैं कि बार बार उस जगह से नीचे की तरफ गिर रहा है, बार बार उस जगह से नीचे की तरफ गिर रहा है, हाई, फिर से फिर से यहाँ पर जाता है गिर जाता है, फिर से जाता है फिर गिर जाता है, फिर जाता है फिर गिर जाता है। ठीक है, हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा गिर रहा है नीचे की तरफ। फिर से हमने देखा प्राइस ऊपर की तरफ गया, मार दिया शॉर्ट। नाइन फिफ्टीन की कैंडल को उसने नीचे की तरफ ब्रेक कर दिया। देखिए किस तरह से एनालिसिस हो रही है। नाइन फिफ्टीन की जो कैंडल हमारी अब हायर टाइम फ्रेम है, हायर टाइम फ्रेम पर हमने इस कैंडल को मार्क किया, हाई मार्क कर लिया। प्राइस देखिए जब जब अप साइड की तरफ जा रहा है इसके अंदर मूवमेंट नीचे, फिर से नीचे, फिर नीचे, one two one day before, फिर से नीचे की तरफ गिर गया। अब ये जो सेशन लगा था अपना, यहाँ पर एक हाई लगा था, है ना। इसके बाद में क्या करना चाहिए मार्केट को, इसे क्या करना होगा। अब जस्ट ये जो ब्लू वाली कैंडल है जो अपना स्टॉप लॉस है, चलिए हम इसको मान लेते हैं। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, लोअर टाइम फ्रेम पर है, हमने क्या देखा कि प्राइस ने सबसे पहले अपना 915 का लो ही ब्रेक कर दिया। 915 का लो ब्रेक कर देने के बाद में प्रीवियस टू प्रीवियस डे की रेंज के अंदर आकर के ये ट्रेड करा है। ये बुलिशनेस तो है नहीं किसी भी एंगल से, क्योंकि 915 का लो ब्रेक हुआ, प्रीवियस टू प्रीवियस डे की रेंज के अंदर आ गया मार्केट, नीचे गिर गए। फिर हमने देखा यहाँ पर अपनी एंट्री के कंफर्मेशंस बन रहे हैं, हमने अपनी एंट्री ली और स्विंग्स के पास में अपने स्टॉप लॉस रख दिए।
है ना, और यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट। हालांकि ऐसा भी हो सकता था कि आज के ट्रेड में हमारे स्टॉप लॉस चला जाता, लेकिन थोड़े ही पैसे से हमारे स्टॉप लॉस सेफ रहा यहाँ पर। सो इलेवन थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट चल रहा है। एंड इस वक्त का जो अपना टाइम है, ये कैंडल तीन बजकर दस मिनट की है, मतलब तीन बजकर दस मिनट पर ये कैंडल अपनी कंप्लीट हो जाएगी। वीएसए के अकॉर्डिंग वीएसए ट्रेडिंग सिस्टम का यूज़ किया, वीएसए स्ट्रेटजी का यूज़ किया है। और फिर से हम बोले उस स्ट्रेटजी को देखना तो जाइए और वीडियो हमने अपलोड किया था वीएसए फुल कोर्स करके, उस वीडियो को देख लो, पूरा ट्रेड समझ में आ जाएगा आपको ये। तो इसी की तरह आप बाकी के ट्रेड्स पे अपने एग्जीक्यूट कर सकते हो, ठीक है। चलिए, तो अच्छा सिस्टम अच्छी तरह वर्क करता है, इसके ऊपर आप प्रैक्टिस करोगे ना, बहुत बहुत आपको हेल्प मिलेगी, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और कल जितने स्टॉक्स भी हमने ट्रेड करने के लिए थे सभी स्टॉक्स ने अच्छा परफॉर्म किया। देखिए जैसे वेदांता हमने बोला था नहीं गिरेगा और इसके अंदर रेड कैंडल ही फॉर्म होगी, तो वेदांता के अंदर रेड कैंडल ही बनी, आज ये पूरे दिन ऊपर गया नहीं है। ब्रिटानिया में हमने कहा था कि इसके अंदर ग्रीन कैंडल फॉर्म होगी तो ग्रीन कैंडल ही बन रही है। हिंदुस्तान यूनिलीवर में हमने बोला था कि इसके अंदर ग्रीन कैंडल फॉर्म होगी, तो देखिए अभी अभी जाकर के हमें लग रहा है पूरे दिन में अब इसने एक रेड कैंडल फॉर्म की है, है ना, वरना फिर ये पूरे दिन गिरा नहीं नीचे की तरफ, इसके अभी क्लोज नहीं हुई है मार्केट, हो सकता है दो चार पैसे से ये ग्रीन कैंडल में ही कन्वर्ट हो जाए, मतलब डे टाइम फ्रेम पर आपको यहाँ पर ग्रीन कैंडल ही दिख जाए, मे बी चांस है, है ना। तो इस चीज़ को भी देखिएगा। और शाम के देखिए भी देखिए ग्रीन कैंडल बन गई, बिल्कुल दस पाँच पैसे का फ़र्क चल रहा है, एक रुपये दो रुपये का फ़र्क चल रहा है, बहुत ज़्यादा चांस है कि ग्रीन कैंडल ही बनेगी। चलिए, सो शाम को भी कुछ वीडियोज़ हम अपलोड कर देंगे आप लोगों को ट्रेड करने के लिए, उसको देखिएगा और कल ट्रेड कीजिएगा। ओके, सो यहाँ से फिलहाल अब हम लोग बाहर निकलते हैं। इलेवन थाउजेंड का प्रॉफिट चल रहा है, ऑर्डर बुक में चलेंगे, ऑर्डर बुक में सिंपल कैंसिल कर देते हैं अपना स्टॉप लॉस हम लोग, और वापस पोजीशन बुक में स्क्वायर ऑफ स्क्वायर ऑफ ninety two eight zero, ninety two eight zero. चलिए हो गया, रिफ्रेश कर लेते हैं इसको एक बार। बहुत बढ़िया। <laughs> थाउजेंड रुपीज़ का अपना प्रॉफिट हुआ है आज, मतलब ब्रोकरेज निकल आई है, तीन सौ साढ़े तीन सौ ब्रोकरेज आएगी, बढ़िया, पंद्रह सौ रुपये का लगभग प्रॉफिट ज़्यादा हुआ है, पंद्रह सौ नहीं थाउजेंड रुपीज़ का। सो यहाँ से हम लोग बाहर हो चुके हैं, एग्जिट कर दिए, थर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का प्रॉफिट है अपना। ऑर्डर बुक में चलते हैं, एंट्री एग्जिट कहाँ पर हुई है, देखिए फ़र्क पड़ा है नाइन टू एट ज़ीरो पर, और एग्जीक्यूटेड प्राइस जो था नाइन टू फाइव ज़ीरो पर, मतलब तीस पैसे का, हाँ तीस पैसे का ही लगभग प्रॉफिट हुआ। कॉपी कर लेते हैं, एग्जीक्यूटेड प्राइस हमारा नाइन टू फाइव ज़ीरो का है। सो एक लाइन हम लोग पुट कर देते हैं, पेस्ट नाइन टू फाइव zero. Okay, अभी मार्केट क्लोज नहीं हुई है, लेकिन ये ठीक है कि आज हम लोग टॉप पर तो एंट्री नहीं हो पाई है, लेकिन बॉटम पर निकले ज़रूर हैं। सो, ऐसा टॉप एंड बॉटम को रिकॉग्नाइज करना इज़ मतलब इम्पॉसिबल, ऐसा कुछ हो नहीं सकता। हाँ ये हो सकता है कि आप निकलो और मार्केट उसके नीचे ना जाए, ऊपर ऊपर की तरफ ना जाए, अगर आपने शॉर्ट मार दिया हो, वो अलग बात बन जाती है। चलिए वन इस टू थ्री के अराउंड का आज तो थ्री पॉइंट थ्री के अराउंड का आर आर रेशियो बना। स्टॉप लॉस अगर और छोटा होता, क्योंकि ये जो स्विंग्स थे ना ये इंपॉर्टेंट थे। अब टेक्निकल लैंग्वेज में इसको आप डबल टॉप, यहीं पर अगर तीसरा होता तो ट्रिपल टॉप, सब हो जाता, लेकिन ये डबल टॉप ट्रिपल टॉप इसके ऊपर हमें इतना बिलीव नहीं है। अपने जो प्राइस एक्शन हम उनके अकॉर्डिंग ही चलते हैं। डे टाइम फ्रेम पर रीडिंग करो, लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के अपने ट्रेंड आइडेंटिफाई करो, डे टाइम फ्रेम पर भी ट्रेंड आइडेंटिफाई करो, डे टाइम फ्रेम पर रीडिंग करो, ट्रेंड आइडेंटिफाई करो, लोअर टाइम फ्रेम पर आकर अपने एंट्री के कंफर्मेशन लो और ट्रेड एग्जीक्यूट करो। सिंपल है, ना कोई इंडिकेटर ना कुछ कुछ बहुत ज़्यादा कुछ वो नहीं है ना, सिंपल वे में काम। ओके चलिए, सो आज के ट्रेड हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। वीएसए वाला वीडियो देख लेना, जिस स्ट्रेटजी और जिस सिस्टम की हम बात करें ना, वीएसए में जाओगे आप, वीएसए में बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हमने बता रखी हैं। वो शायद एक घंटे या कुछ मिनट का वीडियो है, एक घंटे कुछ मिनट का वीडियो है, उसको देख लेना, बहुत हेल्प मिलेगी, हेल्प मिलेगी आपको, डेफिनेटली बहुत हेल्प मिलेगी। और शाम को जो भी स्टॉक आपको ट्रेड करना है वो स्टॉक हम आपको दे देंगे ट्रेड करने के लिए, कल उसको ट्रेड करना, ठीक है। Thanks, good bye and we will meet again.